प्रिय छात्रों, इसके पहले वाली वीडियो में हमने अनुसूची के संबंध में आठ अनुसूची के सात सात अनुसूची तक हमने व्याख्या कर दिया था कि उन सातों अनुसूची में किन किन चीज़ों का वर्णन किया गया है। अब आपके सामने सातवीं के बाद से आती है आपका आठवीं अनुसूची। हेडिंग बना लीजिए आपका आठवीं अनुसूची। और इस आठवीं अनुसूची में किस चीज़ का उल्लेख मिलता है? तो इस आठवीं अनुसूची में भाषा का उल्लेख मिलता है। भाषा का उल्लेख मतलब संविधान के आठवीं अनुसूची में कुल कितने भाषाओं को शामिल किया गया है, इसका टोटल वर्णन संविधान के आठवीं अनुसूची में वर्णित है। अब इस आठवीं अनुसूची में मूल रूप से शामिल, मूल रूप से शामिल, इस आठवीं अनुसूची में मूल रूप से कितनी भाषाएं शामिल थीं? तो मूल रूप से आपका चौदह भाषाएं शामिल थीं। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा कि आठवीं अनुसूची में मूल रूप से चौदह भाषाएं शामिल थीं, जबकि वर्तमान में हैं, वर्तमान में हैं तो वर्तमान में इसमें कुल कितनी भाषाएं हैं? तो बाईस भाषाएं हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि चौदह के बाद से आपका आठ भाषाओं को संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया, जोड़ा गया। तो इस तरीके से संविधान के आठवीं अनुसूची में मूल रूप से चौदह भाषाएं शामिल थीं, जबकि वर्तमान में आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाएं शामिल हैं। अब इसमें जो आपके परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछता है वो मूल रूप से न पूछ करके जो संविधान संशोधन के द्वारा भाषाओं को जोड़ा गया है उन्हीं को विशेष तौर पे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन उठता रहता है। तो अब एक एक के बारे में जान लेते हैं। पहले मूल के बारे में जान लीजिए कि वो मूल में चौदह कौन कौन सी शामिल थीं। तो आपका चौदह भाषाओं में हिंदी हो गया, बंगला हो गया, गुजराती हो गया, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, तेलुगु, उर्दू और असमिया। तो इस तरीके से ये चौदह भाषाएं जब आपका संविधान बन करके तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो ये चौदह भाषाएं आठवीं अनुसूची में शामिल थीं। बाद में कौन-कौन सी भाषाएं जोड़ी गईं, इस पे आपको विशेष तौर पे फोकस करना होगा। तो इसमें इक्कीसवां संशोधन हुआ, इक्कीसवां संशोधन, और ये इक्कीसवां संशोधन किस वर्ष हुआ था? तो इक्कीसवां संशोधन आपका हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ।
और इसी इक्कीसवां संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के तहत कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो पंद्रहवीं भाषा के रूप में आपका जोड़ी गई सिंधी। तो इसको आप लोग विशेष तौर पे याद रखिएगा कि इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी भाषा को जोड़ा गया। अब आगे कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो इकहत्तरवां संशोधन किया गया। और इकहत्तरवां संशोधन किस वर्ष किया गया? तो इकहत्तरवां संशोधन किया गया उन्नीस सौ बानवे में। और इस उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संशोधन के तहत कौन-कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो इकहत्तरवां संशोधन के अंतर्गत आपका नेपाली, मणि और कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, कोंकणी। तो इस तरीके से ये तीन भाषाएं जोड़ी गई उन्नीस सौ बानवे में। और बानवे में आपका नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। तो इस तरीके से इसका एक ट्रिक अगर चाहें तो आप ले सकते हैं। और वो ट्रिक कौन सा है? तो वो ट्रिक आपका है बानवे नेपाली मणि को लाओ, बानवे नेपाली मणि को लाओ, मणि को लाओ। अब इसमें आपका बानवे, बानवे से क्या हो गया? तो उन्नीस सौ बानवे कौन कौन सी भाषा? तो आपका नेपाली हो गया, मणि से आपका मणिपुरी निकल गया, और को से कौन सी भाषा निकल गई? को से कोंकणी निकल गई। तो इस तरीके से इकहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया। उसके बाद अगला आ जाता है आपका बानवेवां संविधान संशोधन, बानवेवां संविधान संशोधन। और ये बानवेवां संविधान संशोधन किस वर्ष किया गया? तो ये किया गया आपका दो हज़ार तीन में। और दो हज़ार तीन में जब किया गया तो इसमें कौन-कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो इसका एक ट्रिक है, और वो ट्रिक कौन सा है? तो उसका ट्रिक है बोडो सन मैं। ट्रिक कौन सा है? बोडो सन मैं, बोडो सन मैं। अगर ये ट्रिक आपको न समझ में आए तो आप लोग मैथ में हमेशा बोडोमास पढ़ते होंगे, तो उस बोडोमास को भी लिया जा सकता है, बोडोमास। अब यहाँ पर चार भाषाएं जोड़ी जा रही हैं। बो से बोडो, बो से आपका निकल गया बोडो, डो से कौन सा भाषा निकली? डो से निकल गई डोगरी, और सन से कौन सी भाषा निकल गई? सन से निकल गई आपकी संथाली। और मैं से कौन सी भाषा निकली? तो मैं से आपका निकल गया मैथिली। अब इसी तरीके से इसका भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। बी ओ से बोडो, डी ओ से डोगरी, एम ए से मैथिली और एस से कौन सी भाषा निकल गई? एस से संथाली। तो इस तरीके से बानवेवां संविधान संशोधन 2003 के अंतर्गत चार भाषाएं जोड़ी गईं, जिसका ट्रिक है बोडो सनमय, बो से बोडो, डो से डोगरी, सन से संथाली और मैं से मैथिली। और दूसरा ट्रिक बोडो मास के माध्यम से एक्सप्लेन किया जा सकता है, बी ओ से बोडो, डी ओ से डोगरी, एम ए से मैथिली और एस से संथाली। तो इस तरीके से आठवीं अनुसूची में चौदह के बाद से पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह और चार बाईस, टोटल भाषाओं की संख्या आठवीं अनुसूची में कितनी दी गई है? तो बाईस भाषाएं दी गई हैं। अब आपका आता है नौवीं अनुसूची। नौवीं अनुसूची, और इस नौवीं अनुसूची में किस चीज़ का वर्णन प्राप्त होता है? तो नौवीं अनुसूची के अंतर्गत आपका ये जो नौवीं अनुसूची थी, ये नौवीं अनुसूची, जैसा कि हमने शुरू में ही बताया कि मूल रूप से अनुसूचियों की कुल संख्या कितनी थी, तो आठ थी। आठ के बाद से आपका चार अनुसूचियों को क्या किया गया, संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया। तो उसी संविधान संशोधन के अंतर्गत नौवीं अनुसूची आई और ये प्रथम संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। प्रथम संविधान संशोधन, और ये प्रथम संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ था? तो ये आपका प्रथम संविधान संशोधन जो हुआ था ये उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। और इसी प्रथम संविधान संशोधन के अंतर्गत इसको क्या किया गया, स्थापित किया गया। आगे आप स्थापित कर सकते हैं। उसके बाद से जब प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा नौवीं अनुसूची आई तो इस नौवीं अनुसूची में किस चीज़ का वर्णन किया गया? तो इस प्रथम संविधान संशोधन के अंतर्गत नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार संबंधी कानून का उल्लेख किया गया। भूमि सुधार संबंधी कानून, कानून का वर्णन। तो इस अनुसूची के अंतर्गत भूमि सुधार संबंधी कानून का उल्लेख किया गया। वर्तमान में इस अनुसूची में लगभग कुल कितने भूमि सुधार अधिनियम दिए गए हैं? तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो इसमें लगभग आपका दो सौ चौरासी अधिनियमों का निर्माण किया जा चुका है। दो सौ चौरासी अधिनियम का निर्माण।
अब इसमें दो सौ चौरासी अधिनियम का निर्माण इस अनुसूची के अंतर्गत किया जा चुका है, जिसके अंतर्गत भूमि अधिग्रहण अधिनियम का नाम सुने होंगे, जमींदारी प्रथा उन्मूलन अधिनियम का नाम सुने होंगे। तो इस तरीके से इस अनुसूची के अंतर्गत लगभग दो सौ चौरासी अधिनियमों का निर्माण किया जा चुका है। तो इस तरीके से ये आपका नौवीं अनुसूची हो गई। अब आते हैं हम लोग दसवीं अनुसूची। अगली अनुसूची आपका दसवीं अनुसूची, ठीक। और इस दसवीं अनुसूची में किस चीज़ का वर्णन प्राप्त होता है? तो ये दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून, दल बदल कानून का उल्लेख। और ये दसवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई, तो ये भी मायने रखता है। तो ये दसवीं अनुसूची बावनवां संविधान संशोधन, बावनवां संशोधन, और ये बावनवां संविधान संशोधन किस सन में किया गया? तो ये बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में किया गया। अब ये दसवीं अनुसूची बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी द्वारा स्थापित की गई और इसके अंतर्गत किस चीज़ का वर्णन प्राप्त होता है? तो इसके अंतर्गत आपका दल बदल संबंधी कानून का उल्लेख किया गया है। अब ये कुछ लोगों को ये नहीं पता होगा कि दल बदल कानून होता क्या है। तो इसके अंतर्गत आपका सदन का कोई सदस्य अयोग्य घोषित किया जा सकता है और वो सदन का कोई सदस्य किन आधारों पर अयोग्य घोषित किया जा सकता है, तो इसी के संबंध में इस अधिनियम में वर्णन किया गया है, जिसमें आपका कुछ हम उदाहरण के रूप में दे देते हैं। उदाहरण में ये है कि अगर कोई सदस्य राजनीतिक दल की सदस्यता छोड़ देता है तो उस कंडीशन में उसके दल से, उस दल से उसकी सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी। दूसरा ये है कि अगर कोई सदस्य जो पार्टी से भिन्न, पार्टी से भिन्न मतदान करता है तो उस कंडीशन में उसकी सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी या उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर पार्टी से भिन्न का क्या मतलब है? तो पार्टी से भिन्न का मतलब ये है कि जैसे कि राज्यसभा सदस्यों का जो निर्वाचन होता है वो खुला मतदान के द्वारा होता है। अब खुले मतदान में पार्टी ने जिस व्यक्ति को समर्थन दिया है अगर उसके विरुद्ध जा कर के उस पार्टी का सदस्य उसके विरुद्ध जा कर के अपना वोटिंग करता है तो उस कंडीशन में उस सदस्य को अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। उसके बाद से कोई ऐसा सदस्य जो निर्दल सदस्य के रूप में किसी सदन की सदस्यता ग्रहण करता है और कुछ समय के पश्चात निर्दल सदस्य जो है वो किसी राजनीतिक दल का अगर सदस्य हो जाता है तो उस कंडीशन में उस सदस्य को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से ये दल बदल कानून में बहुत सारे प्रावधान दिए गए हैं। हालांकि एक ये अलग से अधिनियम है, लेकिन उसके अंतर्गत मैंने कुछ खास खास पॉइंट को फोकस किया जिसके अंतर्गत उसकी सदस्यता निरस्त की जा सकती है या उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है। अब आते हैं हम लोग ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची, और इस ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत किस चीज़ का वर्णन प्राप्त होता है? तो ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत पंचायत राज का उल्लेख किया गया है। पंचायत राज का उल्लेख। और ये जो ग्यारहवीं अनुसूची है ये किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई? तो ये ग्यारहवीं अनुसूची आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा, और इसी तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत राज संबंधी प्रणाली का उल्लेख या कानून का उल्लेख किया गया। अब इसमें यह है कि पंचायत राज संस्थाओं का, जैसा कि अभी इसी के बाद मैं आप लोगों को मुख्य रूप से पंचायत राज संस्था के बारे में ही बताऊंगा कि इस पंचायत राज की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका जनक कौन है, पंचायत राज प्रणाली में कितने स्तर की प्रणालियां प्र-, प्रचलित हैं। तो ये सारी चीज़ें इस अनुसूची के बाद मैं पंचायत वाले टॉपिक में या चैप्टर में आपके सामने प्रोवाइड कराऊंगा। अब इस पंचायत में ये क्वेश्चन पूछा है कई परीक्षाओं में कि ग्यारहवीं अनुसूची में कुल कितने विषय शामिल हैं, कुल कितने विषय शामिल हैं। तो ग्यारहवीं अनुसूची में कुल विषयों की संख्या आपका उनतीस है और इसी उनतीस विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार को प्राप्त है। अब इसमें विषय में कौन-कौन से विषय शामिल हैं, तो आपका कानून का निर्माण जो भी किया जाएगा वो पंचायत के द्वारा किया जाएगा, जिसके अंतर्गत आपका कृषि हो गया, चकबंदी हो गया, लघु सिंचाई हो गया। अगर नोट करना चाहें तो आप लोग एक एक मैं बोलता जा रहा हूं, उसको आप लोग नोट कर लीजिए। कृषि, चकबंदी, लघु सिंचाई, जल प्रबंधन, पशुपालन, मुर्गी पालन, चारा, पेयजल, पुलिया, ग्रामीण विद्युतकरण, बाजार, मेला, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत शामिल हो जाती हैं? तो ये सारी चीज़ें आपका ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत शामिल हो जाती हैं। उसके बाद से आपका आता है अंतिम बारहवीं अनुसूची। बारहवीं अनुसूची, और बारहवीं अनुसूची में किस चीज़ का वर्णन प्राप्त होता है? तो बारहवीं अनुसूची में नगर पालिका तथा जिला बोर्ड, नगर पालिका तथा जिला बोर्ड, नगर पालिका और जिला बोर्ड के संबंध में, या ये कह सकते हैं कि स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन, नगर पालि, नगर निगम के संबंध में स्थानीय स्वशासन का उल्लेख किया गया है। स्वशासन जैसे कि पंचायत में यह है कि पंचायत में आपका निचले स्तर पर व्यवस्थाओं को देखा जाता है। निचले स्तर में जैसे कि आपका ग्राम सभा हो गया, ग्राम पंचायत हो गया, उसके बाद से जिला पंचायत हो गया। जबकि आपका बारहवीं अनुसूची के अंतर्गत शहरों की व्यवस्थाओं को ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसमें कुल विषयों की संख्या कितनी है? तो इसमें कुल विषयों की संख्या आपका 18 है। कुल विषय की संख्या 18, और इन्हीं 18 विषयों पर नगर पालिका या नगर निगम का अधिकार होता है। जैसे कि आपका नगरीय योजना, अग्निशमन, पर्यावरण संरक्षण, शव गाड़ना, डेड बॉडी अगर है और उसके धर्म के अनुसार जो है अंतिम संस्कार वगैरह करना है तो उसके संबंध में शव गाड़ना, गंदी बस्ती सुधार, स्वच्छता, नगरीय योजना, ये सारी चीज़ें बारहवीं अनुसूची के अंतर्गत 18 विषयों में वर्णित हैं। तो इस तरीके से आपका बारहवीं अनुसूची। अब इस पे आप थोड़ा फो, फोकस कर लीजिए कि ये बारहवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई। तो ये जो बारहवीं अनुसूची है ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा, उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ी गई। तो इस तरीके से आपका ये बारहवां अनुसूची का हमने डिटेल प्रोवाइड करा दिया। इसमें आपको जो मुख्य रूप से क्वेश्चन बनते हैं, उस मुख्य रूप से क्वेश्चन बनने में कि मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां शामिल थीं, तो मूल संविधान में कुल अनुसूचियों की संख्या चौदह आठ थी और बाद में इसमें चार अनुसूची जोड़ी गई। अब वो जो चार अनुसूची जोड़ी गई उस चार अनुसूची का संविधान संशोधन आप लोग ज़रूर याद रखिएगा कि किस संविधान संशोधन के अंतर्गत नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं को जोड़ा गया। उसके बाद से आपका जो अगला क्वेश्चन इसमें मुख्य रूप से बनता है वो सातवीं अनुसूची पे बनता है और वो सातवीं अनुसूची में कुल विषयों की संख्या कितनी है और सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के मध्य जो शक्ति का विभाजन किया गया है उन तीन सूचियों में कौन-कौन विषय शामिल हैं, ये भी क्वेश्चन आता है। आठवीं अनुसूची में जो भाषा का उल्लेख किया गया है उस भाषा का उल्लेख में जो बाद में आठ अनुसूचियां जोड़ी गईं, जो बाद में आठ भाषाएं जोड़ी गईं, उन आठ भाषाओं के बारे में आप लोग जान लीजिएगा। उसके साथ-साथ जो हमारी चौथी अनुसूची है उस चौथी अनुसूची में जो भी आपका राज्यों का सीटों का विवरण है, उन सीटों के विवरण में कभी-कभार पीसीएस वगैरह लेवल पे क्वेश्चन उठा के पूछ देता है कि किस राज्य में राज्यसभा सीटें कितनी हैं, या चार राज्यों का नाम दे देता है और उस चार राज्यों के नाम में कौन-कौन से किस राज्य में वो सीटें कितनी विद्यमान हैं। उसके बाद से आपका छठवीं अनुसूची में जो चार राज्यों का नाम हमने बताया कि तीन मेघा आसमान में मज़े ले रहे हैं, उस पर अक्सर क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि छठवीं अनुसूची में कौन-कौन से राज्य शामिल हैं या कौन-कौन से राज्य शामिल नहीं हैं। तो इस तरीके से ये टोटल जिस जिस टाइप के क्वेश्चन आपके अनुसूचियों पर बनता है उसको भी हमने आपका आपको हिंट दे दिया। उस तरीके से आप इन अनुसूचियों पर तैयार हो जाइए ताकि एक भी क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में अगर पूछता है तो इससे को किसी प्रकार की कोई गलतियां आपसे न हो सके। और आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.